सुबह हमने देखा हमारा धन सात्विक होना चाहिए क्योंकि धन किसके साथ आए घर दुवाओं के साथ धन कमाएं बहुत कमाएं लेकिन जितना धन आए वो दुवाओं के साथ आए किसी का दर्द का एक भी थौट हमारे धन में नहीं लगाऊना चाहिए क्योंकि जो धन हमार घर आएगा, उस धन से फिर हम अन खरीदेंगे तो अगर धन में किसी का दर्द लगा हुआ है तो वो अन पर आएगा अन जो बच्चा खाएगा, उसके मन पर असर पड़ जाएगा तो धन का connection अन फिर अन से मन और फिर मन से तन चार एनर्जी जेवन के तो पहले धन क्लीन फिर उसके बाद अन साथ्विक फिर उसके बाद मन साथ्विक मन साथ्विक कैसे करेंगे रोज उब आदा घंटा अपने लिए ज्यान भरके अपने अंदर मीडिया जो हमें परोस्र है उसको ध्यान से पढ़े जितना जरूरी है उतना ही लें सोशल मीडिया हमें जो परोस्र है सारा दिन आप लोग सब को बताते हो कि आजकल की सबसे बड़ी बिमारी है ओवर थिंकिंग लेकिन ओवर थिंकिंग का कारण है ओवर इन्फरमेशन overthinking को हम कभी नहीं रोख पाएंगे जब तक हम over information को नहीं रोखेंगे तो over information से overthinking फिर उससे बाकी psychosomatic diseases क्योंकि सारा दिन देखो हमारे पास information flood हो यह यह video, यह audio, यह photo, यह post यह किसी का यह पढ़ते चारे पढ़ते चारे जो हम पढ़ेंगे सुनेंगे, देखेंगे जो movie हम देखेंगे, जो किताब हम पढ़ेंगे जो serial हम देखेंगे जो comedy हम देखेंगे जो जैसी quality की होगी हमारा चित वैसा बनता जाएगा हमारे संसकार वैसे बनते जाएगे तो वो ही सुने, पढ़े, देखें जैसा अपना भाग्या चाहते है ऐसा हमें लगता है कि हम बैठके ऐसे ही तो सुन लिया टाइम पास वो टाइम पास नहीं होता वो हमारी डेस्टिनी पर असर करने वाला है तो मीडिया से भी लें सोशल मीडिया से भी लें सब चीजों को यूज करें जैसे एक किसी की गरम जाएं, वो दस चीज़े बनाएगा हम उसमें से वो ही लेते हैं जो हमारी डाइट को सूट करते है वो ही लेंगे इसी तरहे मीडिया और सोशल मीडिया हमारे सामने सब कुछ परोसेगा हम उसमें से वो ही उठाएंगे जो हमारी emotional diet के लिए सही है बाकी सब चीजों के लिए No, I am on a diet और अपने आपको बचाने के लिए लोग जो आके negative information भरते है पता है क्या हुआ उदर पता है क्या हुआ उसने पता है क्या क्या उसके घर में पता है क्या हुआ आज बता है ओटी में क्या हुआ information लिए है information of that world लिए है information of our world दूसरों की कमजोरियां सुनेंगे अपने जित का हिस्सा बन चाएगा अपना white circle क्या हुचाएगा is it possible कि कोई आकर हमे सुनाए और हम उसको कहें Om Shanti I am not I am on a I am on a diet कहते है न हम फिजिकल चीज होंके लिए सपोज हमें फ्राइड निए खाना और कहें कोई समोसा खालो कहें नहीं सुरी I am not eating fried पर वो इतना प्यार करते है हमारे से हो कहते है आदा तो खालो ना प्लीज हम कहेंगे नहीं फिर वो बते क्या कहेंगे अच्छा उपर वाला छोड़ो सिर्फ नीचे वाला तुकड़ा खालो इतना प्यार करते हैं लोग हमारे से एक दिन सिर्फ बोलना है no means no means no अगली बार वो देंगे ही दें लेकिन अगर एक बार एक तुकड़ा भी खालिया ना तो अगली बार बोलेंगे ऐसे ही बोलते हैं खा तो लेते हैं उसके बाद वो बना दो इनके रहे अभी सब कुछ same with gossip same with gossip अगर हम सुनेंगे तो सुनाने वाले बहुत है एक दिन ना कईएगा उसके बाद वो सुनाने के लिए नहीं आएंगे आप भी बच जाएंगे सुनाने वाले भी बच जाएंगे और जिनके बारे में वो सुना रहे हैं वो भी बच जाएंगे और hospital का वातवरन भी बच जाएगा और patient भी बच जाएगे बहुत सारे יות हम सोचते हैं ओ मैं उनको मना करूँगा तो वो क्या सोचेंगे, उनको बुरा तो नहीं लगेगा, हम बहुत छोटी चीज़ें सोचते हैं, कि उनको बुरा ना लग जाए, बाकी जो बुरा हो रहा है उसका result, वो नहीं हम सोचते हैं, एक बार करके देखेगा, भडमात्मा केते हैं, सिर्फ बैठ कर ऐसे ऐसे भी किया अगर, जब कोई सुना रहा है, ऐसे ऐसे भी किया, तो आप उसके कार्मिक अकांट में भागीदर बन गए, कोई कहानी सुना रहा हो, हम ऐसे ऐसे करेंगे, तब तो वो सुनाता जाएगा, और केंगे, यह तो बड़े इंट्रेस से सुन रहे हैं, देखो आप सब इतने दिन से इतने इंट्रेस से सुन रहे हो, तो हम सब यहां से सुनाते जाते हैं, सुनाते जाते हैं, सुनाते जाते हैं, सुनाते जाते हैं, आप दो मिनट ऐसे करो, बोलने वाला रहे हैं, किसी को इंट्रेस नहीं, ओम शान्ति करेंगे चलाएगा, तो हमें यह नही कहना चाहिए, मैं क्या करूं, वो सुना रहे थे हमें यह क्या कहना है मैं क्यों सुन रहे थे why am I becoming an instrument in this negative energy circulation तो सिरफ एक बार उनको कहेंगे कुछ और बात करते हैं वो कहेंगे सुनो, सुनो, कुछ और बात करते हैं वो दो तीन बार बोलेंगे उसके बाद वो नहीं बोलेंगे तो information about other people जिसके बारे में हम कुछ नहीं कर सकते और वो सिरफ किसी की कमजोरी या किसी की बाते हैं तीसरी type of information आपको पता है आपके बारे में क्या कह रहे थे वो आपको मालब है उसने क्या कहा आपके बारे में तब क्या करेंगे? हमेशा याद रखना जो सुना रहे जहां से उसने सुना उसने जहां से सुना सब के संसकारों का filter आपके पास वो information आ रहे है तो आप information नहीं ले रहे आप information perceived by four sanskars आप उसको ले रहे हैं प्यार से एक आंसर देना if there is something I have to do about it tell me, otherwise I don't want to hear तेल से आपको सुनना चाहे I don't want to hear I don't want to know जिसको मुझे कुछ कहना है वो आपके मुझे directly बताएगा मुझे वाया वाया communication with वाया वाया sanskars it is not वाया वाया communication, it is वाया वाया communication with वाया वाया sanskars and इसलिए कहा कुछ जाता है पहुंचता कुछ और है और सिरफ उस रीजन से कार्मेक अकाउंट भिगड़ जाते है तो जितना अपने आपको इस एनरजी से बचाएंगे आपका एनरजी फिल्ड वाय रहेगा रोज और जितना वाय रहेगा उतना एंजल हमेशा उड़ता जाएगा रोज सुबह आदा घंटा ज्यान और meditation और दिन में एक एक घंटे के बाद एक मिनट pause and जो सुबह डिसाइड किया था उसको reaffirm गुसे का संसकार खतम करना है सुबह करेंगे peaceful soul child of ocean of peace और हर एक घंटे के बाद I am peaceful soul I am peaceful soul और रात को सोने से पहले I am peaceful soul सोचते सोचते सो जाएंगे सारी रात वो सोच काम करेंगे और जब भी कुछ खाएंगे पिएंगे शांती के सागर की शक्तियां इसमें I am peaceful soul तीन महीने नहीं लगेंगे it does not take three months it's going to happen very very fast and तब आप खुद काएंगे कि ये जो ज्यान है न ये direct पर मात्मा काई है इसले ये इतना सहज है इतना powerful है and most important आपको meditation में उससे अनुभफ होना शुरू होगा पर मात्मा के साथ एक direct personal relationship उसको यूस करना शुरू करे भगवान केता है मैं बैठाओं मुझे यूस करो मतलब मेरी शक्ती को यूस करो sun तो कितने सालों से था किसी ने सोचा sun की शक्ती को यूस करो तो पूरा cooking system लग जया शान्ती वन में solar energy से किसी ने सोचा sun की शक्ती को यूस करो पूरी electricity बन गई शानती बन में solar power से, sun तो कब से था उसको हम use नहीं करे थे तो पड़मात्मा की शक्तियां constant हैं हर thought, word, action में उसको लेते जाएंगे उससे बात करते जाएंगे उसकी शक्तियों को लेंगे अपने करवों में use करेंगे खुद भी miracle create करेंगे औरों की जीवन को भी miracle बनाएंगे और तब हरे कहेगा आप मेरे जीवन में फरिष्टा हो क्योंकि आप उनको सुख देंगे